Profit and loss के पार्ट फोर को इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे। इससे पहले हमने profit and loss के पार्ट तीन को कवर कर लिया है और प्रत्येक वीडियो में हमने पंद्रह क्वेश्चन को सॉल्व किया है। SSC gd के लेटेस्ट क्वेश्चन ही हम इस वीडियो में कवर करेंगे, यानी कि इस सीरीज में हम जो भी लेटेस्ट क्वेश्चन जीडी में पूछे गए, जो कि 2021-22 के एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन है, तो उन्हीं की हम प्रैक्टिस इन वीडियो में कर रहे हैं। तो पेन पेपर लेकर के आपको बैठना है और इसके पहले वाले वीडियो यदि आपने नहीं देखे तो आप उनको भी ज़रूर देखेगा, क्योंकि देखिए सीक्वेंस वाइज अगर आप वीडियो को देखेंगे तो आपको ज़्यादा चीज़ें क्लियर होगी और आपका कॉन्सेप्ट भी बिल्ड होगा। तो इससे पहले हमने परसेंटेज के क्वेश्चन को भी सॉल्व किया था, तो परसेंटेज के वीडियो भी आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं इसमें पहला क्वेश्चन क्या दिया गया है। तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर वन दिया गया है कि एक विक्रेता ने पचास रुपये में दस की दर से संतरे खरीदे और उन्हें उसने क्या किया, चौबीस रुपये में छः की दर से उसने उसको बेच दिया, तो उसके लाभ या हानि का प्रतिशत कितना है ये हमें बताना है। तो देखिए यहाँ पर आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, ऐसे क्वेश्चन में कोई भी कोई कन्फ्यूज़न आपको इस आज के बाद नहीं होगा ऐसे क्वेश्चन में, क्योंकि देखिए जो हमारा खर्च होता है वो आपको ध्यान रखना है कि वो खर्च हमारा किसके बराबर होता है। तो देखिए खर्च जो हमारा बराबर होता है वो होता है कीमत, टोटल उसकी कीमत कितनी है वस्तु की, और गुणा में यहाँ पर आ जाएगा ये मात्रा, कितनी मात्रा हमें मिल रही है। तो मान लीजिए जैसे किसी चीज़ की कीमत बीस रुपये प्रति केजी है और उस बीस रुपये प्रति केजी में हमने खरीदी है पाँच किलो मात्रा, यानी कि बीस रुपये में एक किलो वस्तु हमें मिल रही थी, तो हमने पाँच वस्तु खरीद ली, तो हमारा टोटल खर्च कितना हुआ, सौ रुपये का हुआ। अब यदि देखिए हम यहाँ से कीमत निकाल लें, तो कीमत निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, टोटल अगर हम देखें खर्च है यहाँ पर ये, अगर हम इस खर्च में ये गुणा वाली चीज़ हम इधर लेके आएंगे, बटे में इसके मात्रा आ जाएगी ये, तो टोटल खर्च में अगर हम मात्रा से भाग लगा दें तो हमें वस्तु की कीमत कितनी होगी वो हमें मिल जाएगी, यानी कि एक वस्तु का टोटल प्राइस कितना होगा वो हम यहाँ से निकाल लें, क्योंकि देखिए यहाँ पर सौ रुपये हमारा खर्च है और मात्रा हमें मिल रही है पाँच, तो एक मात्रा यानी कि एक वस्तु की कीमत कितनी हो जाएगी, बीस रुपये हो जाएगी, तो यहाँ पर बीस रुपये निकल के आ जाएगा। तो इस चीज़ में आपको सिर्फ ये इतनी इतनी चीज़ यहाँ ध्यान रखनी चाहिए कि जो हमारा एक्सपेंस होता है, यानी कि जो टोटल हमारा खर्च होता है वो किसके बराबर होता है, टोटल प्राइस कितना है, टोटल क्वांटिटी हमें कितनी मिल रही है। तो देखिए इसी चीज़ को हम यहाँ पर अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमें निकालना है कि पचास रुपये में देखिए उसने क्या किया, दस चीज़ें उसको मिली। अगर पचास रुपये में टोटल पचास रुपये उसका टोटल खर्च है, ये, ये यहाँ पर सीपी निकल के आएगा। देखिए सीपी रेशो एसपी यहाँ से हम लिखेंगे डायरेक्टली। तो पचास रुपये में देखिए उसने क्या किया, दस उसको चीज़ें मिली, यानी कि दस की दर से उसने संतरे खरीदे, यानी कि पचास रुपये में उसको दस संतरे मिले। अब एक कितना मिलेगा उसको पाँच रुपये में मिलेगा, तो यहाँ पर हमारा कॉस्ट प्राइस निकल के आ जाएगा। और उसने क्या किया, चौबीस रुपये में छः की दर से उनको बेच दिया, तो चौबीस रुपये में उसने छः की दर से उनको बेच दिया। तो यहाँ पर ये आपको बस इतना ही आपको इसमें लिखना है और रेशो जो कट रहा है हम उसको काट देंगे यहाँ से। तो देखिए ये एक जीरो से ये एक जीरो कैंसिल हो जाएगा और छः चौक यहाँ जाएगा ये चौबीस, तो फाइव रेशो फोर आ जाएगा सी पी और एस पी का रेशो। तो देखिए पाँच में उसने ख़रीदा और चार में उसने उसको सेल कर दिया, इसका मतलब उसको एक की हानि हुई, पाँच के ऊपर उसको एक की हानि हुई। एक बटे पाँच का मतलब होता है ट्वेंटी परसेंट, या फिर हम गुणा में सौ लगा देंगे, पाँच से इसको हम काटेंगे, पाँच दूना दस, तो उसको जो टोटल हानि होगी वो ट्वेंटी परसेंट की होगी, यानी कि ऑप्शन डी होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। आप इसको वैल्यू कॉमन करके भी यानी कि इक्वल करके भी सॉल्व कर सकते हैं, यानी कि देखिए जैसे पचास रुपये में उसने दस की दर से संतरे खरीदे और चौबीस की दर से उसने छः को बेच दिया, तो दस और यहाँ छः का हम क्या ले लेंगे, एलसीएम ले लेंगे, कितना आ जाएगा यहाँ तीस, तो तीस से हम यहाँ मल्टीप्लाई कर देंगे और तीस से हम यहाँ मल्टीप्लाई कर देंगे। तो देखिए जीरो से ये जीरो कैंसिल, पचास की तीन में मल्टीप्लाई करेंगे हम तो यहाँ जाएगा ये एक सौ पचास रुपये, और देखिए यहाँ जाएगा ये छः पंजे तीस, तो चौबीस पंजे होता है एक सौ बीस, तो एक सौ बीस। इसका मतलब देखिए उसने क्या आ गया, एक सौ पचास रुपये में संतरे वे खरीदे और एक सौ बीस रुपये में उसने उनको सेल कर दिया। जो उसको हानि हुई कितने की हुई, तीस रुपये की उसको हानि हुई, यानी कि देखिए एक सौ पचास के ऊपर उसको तीन तीस रुपये का लॉस हुआ। परसेंट में कितना हुआ तो ये हमें बताना। तो देखिए यहाँ एक जीरो से हम ये एक जीरो कैंसिल कर देंगे और तीन पंजे यहाँ जाएगा ये पंद्रह और पाँच से इसको काटेंगे पाँच दूना दस और यहाँ पर एक जीरो ये तो ट्वेंटी परसेंट। तो ये देखिए ये भी तरीका ऐसे ही है, यानी कि ऐसे भी हम इसको सॉल्व कर सकते हैं, पर ये बेस्ट है, यानी कि इसमें लिखना भी हमें कम पड़ेगा और यहाँ पर देखिए गलती होने के चांस भी कम होंगे। तो हम क्या करेंगे, डायरेक्ट सी पी और एस पी का यहाँ पर रेशो लिखेंगे और जो कटेगा उसको काट देंगे और उसके बाद हम अपना क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। ये जितने भी देखिए इस टाइप के अगर क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे तो आप इस टाइप से इसको जल्दी बना लेंगे, यानी कि आपको देखिए ये वाला टाइप ध्यान रखना है इसका। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 47। तो देखिए इस वीडियो का तो ये 47 है, यानी कि और पिछले हम मैंने बताया आपको कि प्रत्येक वीडियो में हम 15 क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, तो इस वीडियो में हम छियालीस से लेकर के 60 तक के क्वेश्चन को कवर करेंगे। तो यहाँ पर देखिए एक व्यक्ति है, उसने क्या किया, चौबीस सौ रुपये में एक मेज और एक कुर्सी खरीदी और उसने क्या किया, मेज को 12% के लाभ पर बेच दिया और कुर्सी को उसने 10% की हानि पर बेच दिया, जिससे क्या हुआ, कुल उसको कुल मिलाकर के चार परसेंट का लाभ हुआ। तो मेज का क्रय मूल्य ये हमें बताना है। तो देखिए यहाँ पर एलिगेशन हम लगा देंगे।
एक तो देखिए उसके पास मेज है और एक उसके पास क्या है, कुर्सी है। उसने क्या किया, मेज को तो बारह परसेंट के प्रॉफिट पर बेचा, तो इसको बारह परसेंट के उसने प्रॉफिट पर बेचा और जो कुर्सी है उसको उसने टेन परसेंट की हानि पर बेचा और ओवरऑल जो उसको देखिए हुआ है वो चार परसेंट का उसको प्रॉफिट हुआ है। तो यहाँ से देखिए दोनों का जो सीपी का रेशो है वो यहाँ से हम निकाल लेंगे, परसेंट दिया हुआ हो हमें या हमें लॉस दिया हुआ या प्रॉफिट दिया हुआ, तो यहाँ से देखिए सीपी का रेशो हम निकाल लेंगे। इसमें क्या होता है, एलिगेशन में हमेशा हम बड़ी में से छोटी वैल्यू को माइनस करते हैं। तो देखिए यहाँ पर ये बारह लिखा हुआ है और यहाँ पर ये चार है, तो बारह में से चार को हम माइनस करेंगे तो यहाँ आठ आ जाएगा। और देखिए यहाँ ये चार प्लस का है और ये दस माइनस का है, यानी कि ये चार बड़ा है, तो देखिए बड़ी वैल्यू में से हम माइनस करेंगे, यानी कि माइनस चार में से माइनस करेंगे माइनस के दस को। तो यहाँ कंफ्यूज नहीं होना है आपको। देखिए चार चार लिखा हुआ है ये, इसमें से माइनस किया हमने माइनस के दस को, तो देखिए ये माइनस का जो साइन है अंदर जाके ये प्लस हो जाएगा, यानी कि माइनस माइनस प्लस, तो यहाँ जाएगा ये दस, तो बराबर किसके आ जाएगा ये चौदह के, यानी कि यहाँ जाएगा ये चौदह। तो यहाँ आप दो से काट लेंगे हम इसको, दो सत्ते चौदह, और यहाँ जाएगा ये दो चौक आठ, यानी कि टोटल जो कॉस्ट आएगी दोनों की हमारे हिसाब से तो वो आएगी कितनी, ग्यारह। लेकिन क्वेश्चन में दिया गया है कॉस्ट दोनों की ग्यारह नहीं है, दोनों की कॉस्ट जो है वो चौबीस सौ रुपये है। ये हमें देखिए क्वेश्चन में यहाँ पर गिवन है, तो हमें बताना है यहाँ पर। तो देखिए हमसे पूछा गया है यहाँ पर मेज का क्रय मूल्य, तो मेज का हमारे हिसाब से रेशो कितना है, सात आया, तो सात की वैल्यू हमसे पूछी गई है। तो पहले हम सात की इसमें मल्टीप्लाई कर लेंगे, तो देखिए सात चौक अट्ठाईस हो जाएगा, यहाँ दो सात दूना चौदह और दो सोलह, एक सौ अड़सठ, और ये दो जीरो यहाँ पर ऐसे ही बटे में हम ग्यारह से इसमें भाग लगा देंगे, तो ग्यारह से इसको काटेंगे हम, ग्यारह कम ग्यारह, यहाँ देखिए पाँच बचेगा ये ग्यारह पंजे पचपन। तो पूरा सॉल्व करने की भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि एक ही ऑप्शन ए ऐसा दिया गया जिसमें शुरू में यहाँ पर देखिए पंद्रह है, तो पूरा भी हम इसको सॉल्व कर लेंगे। आंसर जो आएगा ना हमारा वो पॉइंटों में आएगा, लेकिन इसका आंसर हमसे इंटीजर में ही पूछा गया, यानी कि पॉइंटों के बाद आंसर नहीं बताना हमने। तो देखिए ग्यारह पंजे यहाँ पचपन हो जाएगा, तो यहाँ कितना बचेगा ये तीन, और ग्यारह दूना बाईस, उसके बाद देखिए यहाँ ये बचेगा आठ, और ग्यारह सत्तर सतहत्तर, उसके बाद ये पॉइंट में चलेगा, लेकिन हमें पूरा पूरा आंसर बताना है, तो पंद्रह सौ सत्ताईस हो जाएगा हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर चार दिया गया यहाँ पर देखिए एक फुटकर विक्रेता को क्रय मूल्य पर देखिए बारह परसेंट की छूट देने के बाद उसके बाद भी उसको अठारह परसेंट का लाभ होता है। यदि क्रय मूल्य यहाँ पर सोलह हज़ार पाँच सौ है तो बिक्री मूल्य हमें बताना है। तो, तो देखिए इजी सवाल है, कॉस्ट प्राइस हमें दिया हुआ है सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये है, इस पर उसने क्या किया बारह परसेंट की छूट दे दी, इसका मतलब ये अट्ठासी परसेंट की वैल्यू हमें दी हुई है, यानी कि ये हो जाएगी अट्ठासी परसेंट का मान, क्योंकि बारह परसेंट की उसने इस पर छूट दे दी। अब इस पर उसको होता है अठारह परसेंट का प्रॉफिट, यानी कि एक सौ अठारह परसेंट का मान हम यहाँ से निकाल लेंगे इसका। तो देखिए यहाँ दो जीरो से तो हम ये दो जीरो कैंसिल कर देंगे, और देखिए यहाँ पर और जो कटेगा उसको हम काट लेंगे, तो पाँच से हम इसको काट लेते हैं, पाँच दूना दस, यहाँ जाएगा ये बीस, और पाँच से इसको काट लेंगे, पाँच तिया पंद्रह, पाँच तिया पंद्रह। फिर देखिए इस, इससे क्या करेंगे हम, तो दो से इसको काट लेते हैं हम, चलिए तो यहाँ आ जाएगा ये दो चौक आठ, चवालीस आ जाएगा यहाँ पर ये दो चौक आठ और दो चौक आठ चवालीस, क्योंकि यहाँ पर एक जीरो हम रहने देते हैं क्योंकि पॉइंट हमें लगाना पड़ेगा। अब क्या करेंगे हम इन दोनों की मल्टीप्लाई कर लेंगे, तैंतीस की और चवालीस की, तो यहाँ जाकर देखिए तैंतीस गुणा में यहाँ बची है वैल्यू चवालीस गुणा में यहाँ बची है एक सौ अट्ठारह और बट्टे में यहाँ एक दस चल रहा है। तो देखिए इसको पूरा सॉल्व नहीं करना है आपको, क्योंकि पूरा सॉल्व हम करेंगे तो टाइम लगेगा, हम इसका आंसर ऐसे ही निकालेंगे। तो देखिए हम क्या करेंगे, सिर्फ इन दोनों की मल्टीप्लाई करेंगे, कितना आ जाएगा यहाँ पर देखिए चार तिया बारह, तैंतीस और चवालीस की जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो बारह का दो कैरी बचा यहाँ पर एक वन, चार तिया बारह, चार तिया बारह, बारह बारह चौबीस और एक पच्चीस का यहाँ आ जाएगा ये पाँच, कैरी दो, चार तिया बारह और दो चौदह, एक सौ चौवन गुणा में यहाँ जाएगा अभी ये वन वन एट और अपॉन में यहाँ पर चल रहा है ये टेन। तो देखिए यहाँ आ जाएगा ये अब आठ दूना में सोलह, यानी कि जो इकाई अंक आएगा ना हमारा वो तो छः आएगा। तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन ए और बी ये दोनों तो हमारे गलत होगा, यानी कि ये आंसर हमारा नहीं हो सकते। अब देखिए अगला देख लेते हैं हम ऑप्शन चेक करके, यहाँ पर अगला यूनिट डिजिट क्या आएगा इसमें, तो देखिए आठ की गुणा अब हम पाँच में करेंगे तो यहाँ जाएगा आठ पंजे चालीस और दो की गुणा एक में करेंगे तो दो कम दो चालीस और दो बयालीस आ जाएगा यहाँ पर बयालीस और एक हमारा कैरी था तो तैंतालीस का तीन। और देखिए यहाँ बटे में दस है तो पॉइंट हम यहाँ लगा देंगे ये तो यानी कि थ्री पॉइंट सिक्स। तो देखिए थ्री पॉइंट सिक्स यहाँ पर ऑप्शन सी में दिया गया है यहाँ पर ये, क्योंकि इसके बाद हम जीरो कितने भी लगा दें उनकी कोई वैल्यू नहीं होती है। तो आंसर जो आएगा हमारा आ जाएगा ऑप्शन सी। तो देखिए पूरा सॉल्व हम करेंगे तो इसमें समय लगेगा, और जब आप इसको खुद से सॉल्व करेंगे तो आप इससे भी जल्दी क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे इस तरीके से। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन। यहाँ पर देखिए एक व्यापारी छः सौ रुपये में दो वस्तुएं ए और बी खरीदता है। वह क्या करता है, ए को तो ट्वेंटी परसेंट के लाभ पर बेच देता है और बी को टेन परसेंट की हानि पर बेच देता है। यदि इस पूरे लेन देन में क्या हुआ, उसे आठ परसेंट का लाभ अर्जित होता है तो वस्तु ए का क्रय मूल्य, यानी कि यहाँ देखिए ए का क्रय मूल्य यहाँ पर हमें बताना है, ये कॉस्ट प्राइस कितना होगा। तो देखिए एक वस्तु तो ए है और एक वस्तु यहाँ पर बी है। उसने क्या किया, ए को ट्वेंटी परसेंट के लाभ पर, तो इसको ए को उसने बीस परसेंट के लाभ पर बेचा और बी को उसने टेन परसेंट की हानि पर बेच दिया। हानि यानी कि माइनस में लेंगे हम। और इस पूरे लेन देन में उसको क्या हुआ, आठ परसेंट का प्रॉफिट हुआ। तो देखिए सेम क्वेश्चन अभी हमने इसका पहले किया था। तो यहाँ देखिए बड़े में से हम छोटी वैल्यू को हमेशा माइनस करते हैं।
एलिगेशन में। तो देखिए यहाँ बीस में से आठ को घटाएंगे तो हम कितना बचेगा यहाँ बारह, और देखिए यहाँ पर ये आठ है और आठ में से हमें माइनस करना है माइनस का दस, तो वापस से ये कितना आ जाएगा, देखिए यहाँ पर ये आठ प्लस के यहाँ हो जाएगा ये दस बराबर आ जाएगा ये अट्ठारह के, तो यहाँ आ जाएगा ये अट्ठारह। रेशो ले लेगा हम इनका तो छः तीन अट्ठारह और यहाँ आ जाएगा ये छः दूना बारह, यानी कि उनके जो क्रय मूल्य का जो रेशो आया ए और बी के तीन रेशो पाँच आया, यानी कि हमारे हिसाब से जो उसने दोनों वस्तुओं को ख़रीदा है वो पाँच रुपये में ख़रीदा है मान लीजिए, तो पाँच रुपये में तो हमारे हिसाब से उसने ख़रीदा, लेकिन क्वेश्चन में बोला गया कि उसने पाँच में नहीं, उसने ख़रीदा है छः सौ रुपये में। तो देखिए छः सौ जो है वो पाँच की वैल्यू हमें दे दी है और हमसे क्या पूछा है ए का क्रय मूल्य, यानी कि ए का जो रेशो है वो तीन है, तो तीन का मान हम यहाँ से निकाल लेंगे। तो पाँच से हम इसको काटेंगे तो बारह पंजे होता है साठ, यानी कि एक सौ बीस, और ये हो जाएगा बारह तिया छत्तीस, यानी कि तीन सौ साठ रुपये। तो देखिए ए का जो क्रय मूल्य होगा वो तीन सौ साठ रुपये होगा, ऑप्शन बी होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। तो सभी लेटेस्ट जीडी एग्जाम के ही आए हुए क्वेश्चन है, कोई भी क्वेश्चन ऐसा नहीं है जो कि अलग से लिया गया हो। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पचास, एक वस्तु को उसके क्रय मूल्य के ग्यारह बटे आठ गुने मूल्य पर बेचा गया, लाभ प्रतिशत कितना होगा ये हमें बताना है। सीपी और देखिए यहाँ पर एसपी का रेशियो हमें पहले ही दिया हुआ है, यानी कि मान लीजिए ये जो ग्यारह बटे आठ यहाँ पर दिया हुआ है, हमने क्या किया उसको आठ में ख़रीदा और ग्यारह में उसको सेल कर दिया। सीपी तो देखिए हमारा आठ है और एसपी हमारा जो है वो ग्यारह है, क्योंकि आठ में हमने ख़रीदा उसको और ग्यारह में हमने उसको सेल कर दिया, तो लाभ कितना का हुआ हमें तीन का हुआ। आठ पर हमें तीन का प्रॉफिट है और तीन बटे आठ का मतलब होता है साढ़े सैंतीस परसेंट। आपको इसको याद नहीं है आपको तो आप यहाँ पर गुणा में सौ लगा के भी इसको सॉल्व कर लेंगे, तो तीन सौ बटे आठ, तीन सौ बटे आठ देखिए जब हम आठ से इसको काटेंगे तो आंसर आएगा हमारा सैंतीस पॉइंट पाँच परसेंट। तो तीन बटे आठ ये वैल्यू आपको याद होनी चाहिए कितना होता है, यानी कि जैसे सोलह सही दो बटे तीन परसेंट इस तरीके की जो वैल्यू होती है, जैसे साढ़े बारह परसेंट को क्या लिखते हैं हम, तो ये देखिए ये हो जाएगी एक बटे छः, इसको लिखते हैं हम एक बटे आठ। तो इस तरीके की फ्रैक्शन वैल्यू आपको याद होनी चाहिए। और तीन बटे आठ जो होता है ये साढ़े सैंतीस परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू होता है। तो बिना पेन चलाए भी इस क्वेश्चन को हम सॉल्व कर सकते थे। अगला क्वेश्चन है इक्यावन, यहाँ पर देखिए किसी लेन देन में लाभ प्रतिशत क्रय मूल्य का अड़तालीस परसेंट है। अब बाद में क्या हुआ कि यदि क्रय मूल्य में बीस परसेंट की वृद्धि हो जाए, जो भी पहले क्रय मूल्य था उसमें बीस परसेंट की अभी वृद्धि हो गई, तो लाभ प्रतिशत में कितनी कमी होगी। मान लीजिए हमने क्या किया, वस्तु को सौ रुपये में ख़रीदा। अब जब सौ रुपये में हमने ख़रीदा, इस पर हुआ हमें अड़तालीस परसेंट का प्रॉफिट, तो अड़ता सौ का अड़तालीस कितना होता है, अड़तालीस परसेंट अड़तालीस ही आ जाएगा। तो हमने वस्तु को जो सेल किया है वो एक सौ अड़तालीस रुपये में सेल किया, क्योंकि सौ का जब हम अड़तालीस परसेंट निकालेंगे तो हमें एक सौ अड़तालीस मिलेगा। अब क्या हुआ, ये जो हमने सौ रुपये में वस्तु खरीदी थी इस पर ट्वेंटी परसेंट की हो गई वृद्धि, यानी कि अब वस्तु हमें मिल रही है वो एक सौ बीस रुपये में। लेकिन जो सेलिंग प्राइस है क्वेश्चन में बोला गया कि वो सेम टू सेम ही है, यानी कि सेलिंग प्राइस जितना पहले था इतना ही अभी भी है। तो सेलिंग प्राइस अभी भी कितना है, एक सौ अड़तालीस ही है। इसका मतलब अभी जो हमें लाभ हो रहा है वो कितना का हो रहा है, यहाँ पर देखिए आठ तो अट्ठाईस रुपये का अभी हमें लाभ हो रहा है। लेकिन हमने वस्तु को ख़रीदा है एक सौ बीस रुपये में और लाभ मिला हमें अट्ठाईस का, तो कितने परसेंट का हमें प्रॉफिट मिला वो हम यहाँ से निकाल लेंगे। देखिए ये जीरो से हम जीरो कैंसिल कर देंगे यहाँ पे, और देखिए ये हो जाएगा चार तिया बारह, चार सत्तर अट्ठाईस, यानी कि सत्तर बटे में तीन। तो तीन से हम इसको जब आगे काटेंगे तो तीन दूना छः, यहाँ एक बचेगा ये तीन तिया नौ, पॉइंट लगाएंगे हम तीन तिया नौ, तीन तिया नौ, तो ऐसे ही चलता जाएगा। यानी कि अब जो लाभ हो रहा है हमें वो तेईस पॉइंट तीन तीन परसेंट का लाभ हो रहा है। पहले कितने का लाभ था हमें, अड़तालीस परसेंट का था। तो देखिए अंतर कितने का है, अड़तालीस में से हम क्या करेंगे, इस अड़तालीस में से हम माइनस कर देंगे इस तेईस पॉइंट तीन तीन को। तो देखिए दस में से हम तीन को माइनस करेंगे तो यहाँ कितना बचेगा ये सात, और यहाँ देखिए आठ में से तीन, यहाँ आठ में से सॉरी नौ में से तीन गए, यहाँ छः बचेगा ये, और कैरी हमने लिया था तो यहाँ सात में से तीन माइनस करेंगे फोर, और यहाँ जाएगा ये फोर में टू, चौबीस पॉइंट छः सात परसेंट का क्या होगा, अंतर आएगा। तो देखिए इतना अंतर आ जाएगा, यानी कि आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का। क्वेश्चन नंबर बावन, एक विक्रेता ने क्या किया, बीस रुपये में बारह की दर से कैंडी खरीदी और बारह रुपये में छः की दर से उसे बेच दी, तो उसका लाभ या हानि कितनी होगी ये हमें बताना है। सेम क्वेश्चन देखिए पहला ही हमने इस वीडियो का किया था, इस इसका पहला क्वेश्चन यदि आपने सॉल्व किया तो आप वीडियो को पॉज करके इसको खुद से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। सीपी और एसपी का रेशो हम यहाँ से निकाल लेंगे। तो देखिए कॉस्ट प्राइस हमारा कितना है, बीस रुपये में उसने बारह की दर से खरीदी, यानी कि बीस रुपये में उसने बारह की दर से खरीदी। इसमें हमेशा देखिए रुपए तो हम ऊपर लिखते हैं और मात्रा हम नीचे लिखते हैं, तो आप इस तरीके से भी इसको याद रख सकते हैं। जो कीमत होती है ना, तो देखिए कीमत वो ऊपर लिखी हुई जाती है और जो मात्रा होती है उसको हम नीचे की तरफ लिखते हैं। तो इससे क्या होता है, एक वस्तु का प्राइस हमें मिल जाता है कि कितना है। तो देखिए अब जो उसने बेचा है वस्तु को, वो बेचा है यहाँ पर बारह रुपये में छः की दर से, तो बारह रुपये में उसने क्या किया, छः की दर से उनको सेल कर दिया। तो देखिए सीपी और एसपी का रेशो हमने यहाँ से ले लिया। अब जो कट रहा है उसको हम काट देंगे, तो देखिए छः से इसको काटेंगे हम, छः दूना बारह, दो से इसको काटा हमने तो यहाँ बचेगा दस, और दो से फिर से काट लेंगे हम इसको, दो पंजे दस, और दो से हम इसको काटेंगे दो छंग बारह, यानी कि देखिए पाँच में उसने ख़रीदा और छः में उसने उसको सेल कर दिया। लाभ कितने का हुआ, एक का लाभ हुआ, पाँच के ऊपर उसको एक का लाभ प्रतिशत के लिए लगा देंगे हम गुणा में सौ, तो यहाँ जाएगा ये ट्वेंटी परसेंट। तो देखिए टोटल जो उसको लाभ हुआ है वो बीस परसेंट का हुआ है, तो आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन ए।
क्वेश्चन नंबर यहाँ पर फिफ्टी थ्री दिया गया है। यहाँ पर देखिए एक वस्तु को दो सौ बयालीस रुपये पचास पैसे में बेचने पर तीन परसेंट की हानि होती है। यदि वस्तु को देखिए तेरह परसेंट के लाभ पर बेचा जाए तो विक्रय मूल्य क्या होगा। तो देखिए ये थोड़ा सा कैलकुलेटिव सवाल है। अगर आपका थोड़ा सा नंबर सिस्टम का कॉन्सेप्ट क्लियर है यानी कि इकाई अंक वाला, तो आप इसको जल्दी कर पाएंगे, अदरवाइज आप इसको ज़्यादा टाइम लगा देंगे। तो मैं यहाँ पर आपको यही सजेशन दूंगा कि अगर आपने ऐसे क्वेश्चन देखे तो आप पहले उसको स्किप कर दें, यानी कि पहले आप पूरे क्वेश्चन को देख लें, जब आपको समय मिलेगा तो आप इन क्वेश्चन को, ऐसे क्वेश्चन को ट्राई कीजिएगा। यानी कि शुरू में यदि आपसे बन रहा है क्वेश्चन तो आप उसको बनाएंगे, वरना ज़्यादा समय आप उसमें नहीं लगाएंगे, आप आगे बढ़ जाएंगे और फिर दोबारा में ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो उसने क्या किया देखिए दो सौ बयालीस पॉइंट पाँच में उसने क्या किया उसको ख़रीदा और इस पर उसने उसको जब बेचा तो उसने क्या किया तीन परसेंट की उसको हानि, यानी कि ये सत्तानवे परसेंट की वैल्यू हमें दे दी। अगर उसको देखिए इस पर तेरह परसेंट का प्रॉफिट कमाना है तो उसको कितने रुपए में इसको सेल करना होगा। तो बस वैसा तो देखिए आसान है, यानी कि इस क्वेश्चन में जो देखिए एग्जामिनर ने पूछा है वो आपका कॉन्सेप्ट नहीं पूछा, इस क्वेश्चन में यही पूछा गया है कि आपकी कैलकुलेशन कैसी है, आप कैलकुलेट क्वेश्चन को कर पा रहे हैं या नहीं, क्योंकि आसान ही है, पता तो हमें चल गया कि कैसे ये सॉल्व होगा, लेकिन कैलकुलेशन कैसे करनी है ये हमें पता चलना चाहिए। अब देखिए यहाँ से ही पॉइंट हटाएंगे तो यहाँ एक जीरो बढ़ जाएगा, लेकिन अगर आप यहाँ ध्यान से देखें तो इसमें इकाई अंक पाँच है। अब देखिए इकाई अंक पाँच है और नीचे सत्तानवे, इसका मतलब यहाँ पर ये है नीचे जो ये सात है इस सात में हम किस नंबर से मल्टीप्लाई करें ताकि हमें इकाई अंक पाँच मिलेगा। तो देखिए अगर हम इसमें से अगर हम इसमें पाँच से गुणा करेंगे तो इकाई अंक हमें पाँच ही मिलेगा। अगर इस सात में हम क्या करेंगे पंद्रह से मल्टीप्लाई करेंगे तो भी इकाई अंक हमें पाँच ही मिलेगा। अगर इस सात में देखिए अगर हम मल्टीप्लाई करें पच्चीस से तो भी इकाई अंक हमें पाँच ही मिलेगा। इसका मतलब ये जो सत्तानवे है ना ये इसको कितनी बार काटेगा यही यही यहाँ पर हमने पता लगाना। तो देखिए पाँच तो नहीं, पाँच बार तो नहीं हो सकता क्योंकि ये काफ़ी छोटा नंबर हो गया। उसके बाद देखिए अगर हम यहाँ पर पंद्रह को देखें तो पंद्रह को ये काटेगा कितनी बार, अगर पंद्रह को हम देखें तो पंद्रह, अगर हम पंद्रह देखें यहाँ पर सौ माने तो पंद्रह सौ ही बार होगा, जबकि ये चौबीस सौ लिखा हुआ यानी कि ये भी नहीं होगा। पच्चीस से अगर देखिए हम इसको चेक करेंगे तो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है देखिए ये सत्तानवे, यानी कि इस सत्तानवे को हम इस क्वेश्चन में देखिए समझाने में मैं थोड़ा सा समय ले रहा हूँ। सत्तानवे में हमने पच्चीस की मल्टीप्लाई करके चेक करना है, तो हम इसको कैसे लिख सकते हैं सत्तानवे को सौ माइनस के तीन गुणा में यहाँ जाएगा ये पच्चीस, तो देखिए पच्चीस सौ हो जाएगा यहाँ पर ये, और माइनस कर देंगे हम पच्चीस या पिछहत्तर। तो देखिए पच्चीस सौ में से जब हम पिछहत्तर को माइनस करेंगे तो कितना आएगा हमारे पास ये चौबीस सौ पच्चीस, और ये चौबीस सौ पच्चीस ही यहाँ पर ये लिखा हुआ है। तो यहाँ पर देखिए ये ऑब्जर्वेशन वाली ही बात है, यानी कि आपके देखने का नज़रिया ही कि आप क्वेश्चन को, लैंग्वेज को, यानी कि जो भी हमें डाटा दिया गया है उसको किस नज़रिए से आप देख रहे हैं। इसका मतलब ये जब हम इसको काटेंगे तो ये कटेगा कितनी बार, पच्चीस बार।
अब पच्चीस की मल्टीप्लाई हम इसमें कर लेंगे, यानी कि अब क्वेश्चन ये इस प्रकार से हो गया, पच्चीस गुणा में यहाँ जाएगा ये एक सौ तेरह बट्टे में यहाँ जाएगा ये टेन, तो टेन को हम छोड़ देते हैं, पॉइंट लगा देंगे हम, तो पच्चीस से इसको मल्टीप्लाई करेंगे हम, पच्चीस या पिछहत्तर, कैरी बचे यहाँ पर पाँच, तो देखिए पच्चीस कम पच्चीस और पाँच यहाँ जाएगा ये बत्तीस का दो, कैरी तीन, पच्चीस और तीन अट्ठाईस, और यहाँ जाएगा ये पॉइंट, क्योंकि यहाँ पर ये बटे में दस है, तो दो सौ बयासी पॉइंट पाँच हो जाएगा हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी। तो देखिए ये कैलकुलेशन थोड़ी हार्ड भी थी और आसान भी थी। आसान इसलिए थी, अगर आप इसकी लैंग्वेज को समझ पा रहे थे डाटा को, तो आप इसको जल्दी सॉल्व कर पाएंगे। तो देखिए यहाँ पर आपने बस यूनिट यूनिट जो डिजिट है यानी कि जो इकाई अंक है इसकी पहचान करके ही हम यहाँ पर देख सकते हैं कि ये सत्तानवे का कितने गुना दिया हुआ है हमें। तो कितने गुना दिया हुआ था यही हमने यहाँ से चेक कर लिया था। पाँच गुना देखिए आसान, यानी कि बहुत छोटा नंबर हो गया ये। ये थोड़ा सा अगर हमने चेक किया तो ये भी आस, यानी कि इसके पास नहीं है, तो पच्चीस इसके पूरे पूरे पास चले गए, यानी कि जब सत्तानवे में हमने पच्चीस से मल्टीप्लाई किया तो चौबीस सौ पच्चीस ही हमें मिला, तो ये पच्चीस बार इसको काटेगा सत्तानवे। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर। एक दुकानदार ने क्या किया, अपने स्टॉक का एक बटे चार हिस्सा पच्चीस परसेंट के लाभ पर और शेष स्टॉक को क्या किया उसने उन्नीस परसेंट के लाभ पर बेच दिया। उसका कुल लाभ कितना ये हमें बताना है। टोटल देखिए उस, उसके पास चार चीज़ें हैं, मान लीजिए उसके पास स्टॉक क्या है, चार है। अब उसने क्या किया, उसका एक बटे चार हिस्सा यानी कि चार में से उसने एक को बेचा पच्चीस परसेंट के लाभ पर। अभी बचे हुए टोटल कितने हो गए उसके पास तीन, क्योंकि एक उसने बेच दिया, तीन उसके पास बाकी है। इन तीन को क्या किया उसने बेचा है उन्नीस परसेंट के लाभ पर। तो टोटल क्या होगा उस उस चारों के ऊपर उसको टोटल कितने परसेंट का प्रॉफिट मिलेगा ये हमें बताना है। तो देखिए लगा देंगे हम यहाँ पर वेटेड एवरेज, तो पच्चीस कम पच्चीस परसेंट प्लस यहाँ जाएगा देखिए उन्नीस तिया सत्तावन परसेंट और बटे में यहाँ जाएगा टोटल वस्तुएं कितनी है, ये चार वस्तुएं है, तो बटे में हम यहाँ चार लगा देंगे। तो देखिए इनको जब हम ऐड करेंगे सात और पाँच बारह का दो हासिल एक और पाँच और दो सात और एक आठ का आठ बयासी बटे में यहाँ जाएगा ये चार, चार से इसको डिवाइड करेंगे हम चार दूना में आठ और यहाँ जीरो लगा देंगे हम, पॉइंट यहाँ लग जाएगा तो यहाँ जीरो, चार पंजे बीस, बीस पॉइंट पाँच परसेंट का क्या होगा उसको कुल प्रॉफिट होगा दोनों पर। तो ऑप्शन ए होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। तो यहाँ पर देखिए आप आसान तरीके से इसको ऐसे सॉल्व कर सकते हैं, अदरवाइज आप इसको ऐसे भी सॉल्व कर सकते हैं कि मान लीजिए हमारे पास टोटल चार सौ बचती है, इसका एक बटे चार मतलब सौ, सौ को बेचा हमने कितने पर पच्चीस परसेंट के लाभ पर, तो इसका पच्चीस परसेंट हम निकालेंगे। उसके बाद बाकी बची हुई तीन सौ, इसको बेचा उन्नीस परसेंट के लाभ पर, तो इसको उन्नीस परसेंट हम निकालेंगे। फिर टोटल निकालेंगे हम, तो कैलकुलेशन बढ़ जाएगी और क्वेश्चन में समय भी लगेगा, आंसर हमारा सेम ही आएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पचपन। एक दुकानदार ने क्या किया, साठ रुपये प्रति केजी।
चावल बयालीस रुपये प्रति केजी की दर से खरीदे। उसने क्या किया, साठ केजी चावल जो है वो बयालीस रुपये किलो के भाव से उसने खरीद लिए और उसमें से क्या किया उसने बावन रुपये प्रति केजी की दर वाला 120 किलो चावल मिला दिया। अब 20 परसेंट का लाभ अर्जित करने के लिए उसे मिश्रण को किस दर पर बेचना होगा। एलिगेशन वाला ही ये सवाल है, तो हम यहाँ पर लगा देंगे, वेटेड एवरेज भी लग जाएगा। यहाँ पर देखिए उसने क्या किया, जो बयालीस रुपये किलो वाला चावल है उसको ख़रीदा उसने साठ किलो, साठ के जी चावल उसने ख़रीदा। अब जो देखिए बावन रुपये प्रति के जी वाला चावल है, उस बावन रुपये प्रति के जी चावल को उसने क्या किया, एक सौ बीस किलो चावल यहाँ से ख़रीद लिया। अब इस टोटल को देखिए उसने क्या किया, किसी न किसी भाव पर बेचा है, तो वो भाव हम यहाँ पर निकाल लेंगे कि यानी कि इनका जो टोटल खरीद सीपी निकल के आएगा, अगर वो चावल को दोनों को मिला करके बेचे, या फिर अगर हम ऐसा बोले कि दोनों को मिला करके जो उसको कीमत पड़ी है एक किलो चावल की वो कितनी पड़ी है वो हम यहाँ से निकाल लेंगे और उसके बाद हम उसका बीस परसेंट और बढ़ा के निकाल लेंगे। तो यहाँ से हम उसकी टोटल मिलाने के बाद सीपी कितना आएगा वो हम यहाँ से निकाल लेंगे। अब देखिए हम रियल डेटा लेकर के सॉल्व नहीं करेंगे तो साठ से इसको काट लेंगे हम एक बार और साठ से इसको काट लेंगे हम दो बार, यानी कि हम ऐसे क्वेश्चन को हमने बना लिया अब ये कि बयालीस रुपये किलो के भाव से उसने एक किलो चावल ख़रीदा और बावन रुपये किलो के भाव से उसने दो किलो चावल खरीदे, कोई आंसर में फ़र्क हमारा नहीं आएगा। अब देखिए बयालीस के हम इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ जाएगा ये बयालीस प्लस बावन की मल्टीप्लाई देखिए हम इस दो में करेंगे तो यहाँ जाएगा ये एक सौ चार। अब टोटल चावल आया कितना हमारे हिसाब से, एक किलो यहाँ पर ये रहा और दो किलो यहाँ पर ये रहा, टोटल चावल है तीन किलो। तो यहाँ पर हम इनको जब ऐड करेंगे तो सौ चालीस एक सौ छियालीस, एक सौ छियालीस बटे में यहाँ जाएगा ये तीन, तो ये क्या निकल के आएगा, एक किलो चावल का कीमत निकल के आ जाएगी जब वो उन दोनों को मिला देगा। तो अलग अलग तो कीमत देखिए बयालीस रुपये किलो है और बावन रुपये किलो है। जब उनको उन्होंने उसने उन दोनों के जो वैरायटी के चावल है उसको मिला दिया तो एक के जी चावल की कीमत निकल के आएगी एक सौ छियालीस बटे में तीन। अब इस पर चाहिए हमें बीस परसेंट का प्रॉफिट, तो हम बीस परसेंट का प्रॉफिट इस पर निकाल लेंगे। तो देखिए यहाँ ये जीरो से एक, जीरो से एक, जीरो कैंसिल हो जाएगा। यहाँ पर ये वापस से काट लेते हैं हम इसको दो से, तो दो छंग बारह हो जाएगा ये और दो पंजे दस। तो ऊपर मल्टीप्लाई कर देंगे इसके छः में, तो छः छंग छत्तीस, चार तीन, छः चौक चौबीस और तीन सत्ताईस का सात, और यहाँ जाएगा ये छः कम छः और छः और दो आठ, तो आठ सौ छिहत्तर बटे में कितना आ जाएगा ये पाँच तिया पंद्रह। तो देखिए एक आठ सौ छिहत्तर बटे में पंद्रह, पंद्रह से हम इसको अब डिवाइड लगा देंगे इसमें, तो पंद्रह से हम इसमें डिवाइड लगाएंगे तो यहाँ जाएगा देखिए पंद्रह पंजे हो जाएगा यहाँ पर ये पिछहत्तर और यहाँ बचेगा ये बारह। तो देखिए बारह, अब अब पंद्रह से हम फिर से इसको डिवाइड लगाएंगे तो पंद्रह अट्ठे होता है देखिए एक सौ बीस, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस, यहाँ छः बचेगा अब ये, तो पॉइंट हम यहाँ लगाएंगे तो जीरो बढ़ा देंगे हम, यहाँ पॉइंट लग जाएगा ये, और पंद्रह चौका होता है साठ। तो उसने जो देखिए चावल को ख़रीदा है, यानी कि सॉरी यहाँ पर उसने जो चावल को बेचा है बीस परसेंट के लाभ पर, वो अट्ठावन रुपये चालीस पैसे में उसने उसको बेचा है। ऑप्शन सी होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर।
तो देखिए उसने जो ख़रीदा था तो ख़रीदने का जो कीमत निकल के आई थी वो इतनी निकल के आई, यानी कि दोनों को मिलाने के बाद जो सीपी आएगा उसका वो तो आ जाएगा एक सौ छियालीस बट्टे में तीन। तो सीपी हमसे पूछा नहीं था तो हमने पूरा इसको गुणा भाग इसमें नहीं की, हमने डायरेक्ट इसका एक सौ बीस परसेंट निकाल लिया, यानी कि इसका बीस परसेंट बढ़ा करके निकाल लिया, क्योंकि हमें निकालना था उसका सेलिंग प्राइस की उसको मिश्रण में कितने रुपए किलो बेचना है। तो सेलिंग प्राइस निकल के आ गया हमारा अट्ठावन रुपये चालीस पैसे। क्वेश्चन नंबर छप्पन है, देखिए एक वस्तु को उसने आठ हज़ार आठ सौ रुपये में बेची जो उसके क्रय मूल्य का दो बटे वो सॉरी पाँच बटे सात है, तो हानि प्रतिशत कितना है। तो इस डाटा से हमें कोई लेना देना नहीं है, हमें जो दिया गया वो सिर्फ यही दिया गया। उसने क्या किया, देखिए एक तो सीपी होता है और एक होता है एसपी। यहाँ पर दिया गया हमें पाँच बटे सात, जो उसने देखिए उसको खरीदा है उसने क्या किया उसको पाँच में ख़रीदा और उसको सात में बेचा। उसने कहा देखिए जो उसके क्रय मूल्य का पाँच, यहाँ पर जो क्रय मूल्य का पाँच बटे सात है, क्रय मूल्य का उसने क्या किया पाँच बटे सात है, तो देखिए उसने उसको ख़रीदा था सात रुपये में और बेच दिया उसने उसको पाँच रुपये में। तो देखिए सीधी सी बात है उसको हानि होगी यहाँ पर, क्योंकि पाँच में ख़रीद के वो सॉरी सात में ख़रीद के पाँच में बेच रहा है, तो दो की हानि इसके ऊपर हानि हो या लाभ हो हमेशा कॉस्ट प्राइस के ऊपर होता है। तो सात के ऊपर देखिए उसको दो का लॉस हुआ है, इसका मतलब क्या होता है अट्ठाईस सही चार बटे सात परसेंट। तो ये फ्रैक्शन वैल्यू आपको याद होनी चाहिए, और अगर याद नहीं है आपको तो यहाँ आप ऐसे भी कर सकते हैं इसको। तो दो के ऊपर दो दो की हानि हुई है उसको सात के ऊपर प्रतिशत में कितनी होगी, तो गुणा में हम सौ लगा देंगे तो दो सौ बटे सात। तो दो सौ बटे सात से जब हम इसको काटेंगे तो वापस से हमें मिलेगा अट्ठाईस सही चार बटे सात परसेंट। तो इतना हमें कैलकुलेट करना ही क्यों है जब हमें ये छोटी छोटी फ्रैक्शन वैल्यू याद है। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सेवन है, देखिए एक सामान का एक तिहाई उसने क्या किया पंद्रह प्रतिशत लाभ पर बेचा। तो देखिए ये सवाल ऐसा है, इसको आप लॉन्ग मेथड से भी करेंगे और शॉर्ट मेथड से भी कर सकते हैं, बस समझने की बात है। तो यहाँ पर देखिए उसने क्या किया सामान का पच्चीस परसेंट हिस्सा बाकी का जो है उसने बीस परसेंट के लाभ पर बेचा, और जो शेष सामान का हिस्सा बचा हुआ है वो टेन परसेंट की हानि पर उसने उसको बेच दिया। पूरे लेन देन में उसको साढ़े तीन सौ रुपये का लाभ हुआ। तो बताना है हमें सामान का, यानी सामान का जो वास्तविक मूल्य था वो कितना था। सबसे पहले तो आप यहाँ पर ये चीज़ ध्यान रखिएगा कि उसने क्या किया, एक तिहाई उसने बेचा पंद्रह परसेंट के लाभ पर, यानी कि एक तिहाई, और उसके बाद पच्चीस परसेंट हिस्सा उसका, पच्चीस परसेंट का मतलब क्या होता है एक बटे चार। तो हम क्या मानेंगे इन दोनों का एलसीएम, हमारे हिसाब से जो टोटल सामान है वो बारह है, ये बारह हमने मान लिया, टोटल सामान कितने हैं ये बारह है। अब इस बारह में से क्या आ गया, उसने एक तिहाई को बेचा है पंद्रह परसेंट के लाभ पर, बारह का एक तिहाई कितना आ जाएगा निकल के, ये चार आ जाएगा, और इस चार को उसने क्या किया पंद्रह परसेंट के प्रॉफिट पर सेल कर दिया। तो यहाँ से क्या होगा, हम एक सामान का कीमत निकाल लेंगे कि एक सामान की कीमत कितनी होगी, और जब एक के निकल के आ जाएगी तो हम बारह के भी निकाल लेंगे क्योंकि टोटल कितनी है बारह है।
और देखिए उसने क्या किया आगे, उसने क्या किया इसका एक चौथाई, क्योंकि एक चौथाई उसने पच्चीस परसेंट हिस्सा, पच्चीस परसेंट जो हिस्सा बेचा उसने बीस परसेंट के लाभ पर बेचा, तो दो बारह का जो एक चौथाई निकल के आएगा वो तीन आएगा, तीन को बेचा है उसने पच्चीस परसेंट के लाभ पर। अब देखिए उसने क्या किया, टोटल चार यहाँ पर सेल कर दिया और तीन यहाँ पर सेल कर दिया, तो सात चीज़ें उसने सेल कर दी बारह में से, तो बची कितनी है, पाँच बची है, और इस पाँच को उसने क्या किया, टेन परसेंट की हानि पर बेचा, तो उसको प्रॉफिट या लॉस टोटल हो कितना रहा है वो हम यहाँ से निकाल लेंगे। तो देखिए पंद्रह चौका यहाँ हो जाएगा ये साठ परसेंट, एक वस्तु की यहाँ पर हम निकाल लेंगे, पच्चीस तिया कितना हो जाएगा ये बीस परसेंट है, सॉरी यहाँ ये पच्चीस नहीं है, ये बीस परसेंट है। तो देखिए उसने क्या किया, तीन सामान को बेचा, यानी कि पच्चीस परसेंट को बेचा उसने बीस परसेंट के प्रॉफिट पर, तो यहाँ पर भी ये साठ दिया जाएगा, ये बीस दिया साठ परसेंट, और यहाँ जाएगा ये माइनस का पचास पचास परसेंट। तो देखिए टोटल जो आया निकल के पॉजिटिव हमारा साठ और साठ एक सौ बीस, एक सौ बीस में से हम पचास को माइनस करेंगे तो यहाँ जाएगा ये सत्तर। तो देखिए उसने क्या किया, सत्तर परसेंट का उसको लॉ हमारे हिसाब से प्रॉफिट हुआ एक वस्तु पर। तो देखिए यहाँ पर दी गई है ये टोटल, यहाँ पर उसको लाभ हुआ तीन सौ पचास का, तो ये देखिए तीन सौ पचास वैल्यू किसकी है सत्तर की, तो सौ की कितनी होगी वो हम यहाँ से निकाल लेंगे। देखिए जीरो से ये जीरो ख़त्म, सात पंजे हो जाएगा पैंतीस। तो एक वस्तु का जो सीपी निकल के आया ना वो हमारे साथ, यानी कि सीपी निकल के आया वो कितना है, पाँच सौ है। अब देखिए एक का अगर पाँच सौ है तो बारह का कितना होगा, क्योंकि टोटल जो वस्तु हमने मानी थी वो बारह है, तो बारह से इसमें हम मल्टीप्लाई कर देंगे तो बारह पंजे हो जाएगा यहाँ पर ये साठ, तो ये आ जाएगा छः हज़ार रुपये। तो छः हज़ार होगा हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। तो देखिए एक तरीका तो यह है इसका, जब हम आसानी से इसको सॉल्व कर लेंगे, या फिर आप इसको ऐसे भी सॉल्व कर सकते हैं पूरा इसको जब हम सॉल्व करेंगे। देखिए दूसरा तरीका, दूसरा तरीका भी यही है, यानी कि इसी तरीके इसी तरीके में हम बस थोड़ी सी कैलकुलेशन को बढ़ा देंगे ताकि आपको चीज़ें और ज़्यादा समझ में आ जाए। तो देखिए थोड़ा सा वापस से हमने देखी मान लिया यहाँ पर जो टोटल हमारी अब की बार वस्तु है वो बारह नहीं है, बारह सौ है। बारह सौ क्यों माना हमने, क्योंकि यहाँ से देखिए परसेंट निकालना आसान हो जाएगा। पूरा सॉल्व नहीं करूँगा मैं इसको, तरीका आपको बस बता रहा हूँ कि बारह सौ का देखिए उसका एक तिहाई कितना हो जाएगा बारह सौ का, तो निकाल लेंगे हम एक तिहाई चार सौ, तो चार सौ का हम यहाँ से निकाल लेंगे कितना, पंद्रह परसेंट, तो इसका पंद्रह परसेंट हम निकाल लेंगे यहाँ से कितना होगा प्लस उसके बाद देखिए उसने क्या किया, बाकी की बस जो पच्चीस परसेंट वस्तु है यानी कि इस बारह सौ की पच्चीस परसेंट जब हम निकालेंगे तो एक चौथाई यानी कि तीन सौ, इन तीन सौ को बेचा है उसने बीस परसेंट के प्रॉफिट पर, तो यहाँ से उसको बीस परसेंट का प्रॉफिट हुआ, तो बीस परसेंट निकाल लेंगे।
प्लस यहाँ पर बची कितनी वस्तु है, तो देखिए यहाँ पर बची है अभी वस्तु सात सात सौ, क्योंकि पाँच सौ उसने क्या किया चार सौ तीन सौ सात सौ सेल कर दी, पाँच सौ भी वस्तु है बची है और इन पाँच सौ को बेचा है उसने टेन परसेंट की हानि पर। तो टेन परसेंट की हानि यहाँ से हम निकालेंगे तो यहाँ पर आपकी बार जो साइन आ जाएगा वो किसका आ जाएगा, यहाँ पर ये माइनस का साइन, क्योंकि हानि पर उसने क्या किया उसको सेल किया, तो इसके टेन परसेंट की हानि हम यहाँ से निकाल लेंगे। तो ओवरऑल जो यहाँ पर प्रॉफिट और लॉस होगा वो यहाँ से किसके बराबर निकल के आ जाएगा, वो निकल के आ जाएगा साढ़े तीन सौ के बराबर। तो बाकी फिर बारह सौ की वैल्यू हम यहाँ से निकाल लेंगे। तो देखिए वही चीज़ हमने यहाँ पर की, हमने डायरेक्टली चार और तीन और पाँच पहले मान लिया था, अभी हमने परसेंट निकालने के लिए जीरो जीरो बढ़ा दिए। इसमें बात एक ही है, कुछ भी इसमें चेंज नहीं आया है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी एट। तो देखिए एक व्यक्ति टीवी को अठारह हज़ार चार सौ रुपये में बेचने पर आठ परसेंट की हानि उठाता है, पाँच परसेंट का लाभ अर्जित करने के लिए टीवी को किस मूल्य पर बेचना होगा। तो ऐसे क्वेश्चन में अब आपको कोई भी गलती नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल भी आपको फंसना नहीं चाहिए, क्योंकि आठ परसेंट की उसको हानि हुई, इसका मतलब नाइन्टी टू की वैल्यू हमें ये दी है और एक सौ पाँच की वैल्यू हमसे पूछी गई है। अब नाइन्टी टू नौ दूना अठारह दो दूना चार, ये इसका सीधा सीधा दो गुना है और एक सौ पाँच की गुणा जब हम दो में करेंगे तो यहाँ जाएगा ये दो सौ दस और दो जीरो हम यहाँ लगा देंगे ये, तो इक्कीस हज़ार हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। टीवी का जो मूल्य होगा वो इक्कीस हज़ार रुपये होगा। सेकंड लास्ट क्वेश्चन है देखिए इस वीडियो का, यहाँ पर ये में बोला गया कि एक व्यापारी ने पेंसिल के देखिए तीन सौ साठ पैकेट पंद्रह रुपये प्रति पैकेट की दर से खरीदे और उसने क्या किया, उसने साठ परसेंट पैकेट अठारह रुपये प्रति पैकेट की दर से और उसने शेष पैकेट को बीस रुपये प्रति की दर से बेच दिए। अब इस व्यापार में उसका टोटल लाभ कितना हुआ? तो सबसे पहले तो देखिए इस 360 का यूज़ हम नहीं करेंगे क्योंकि आंसर हमसे परसेंट में पूछा गया, तो हम परसेंट में जब आंसर पूछा जाएगा तो हम रियल डेटा का यूज़ नहीं करेंगे। तो उसने क्या किया देखिए टोटल जो पेंसिल थी उसका साठ परसेंट उसने अठारह रुपये प्रति के पैकेट के भाव से उसने उसको बेचा। अब देखिए साठ परसेंट की अगर हम फ्रैक्शन वैल्यू लिखेंगे तो देखिए कितनी आ जाएगी निकल के तीन बटे पाँच। तो हमने माना टोटल जो पेंसिल है ना वो पाँच है और पाँच में से तीन पेंसिलों को उसने बेचा है किसके ऊपर, उसने बेचा अठारह रुपये प्रति की दर से, तो तीन पैकेट को बेच रहा है वो अठारह रुपये प्रति की दर से प्लस फिर देखिए उसके बाद जो बाकी की बची हुई शेष पेंसिल है उसके पास उसको बेच रहा है वो बीस रुपये प्रति की दर से। पाँच में से देखिए उसने तीन को बेच दिया, बची कितनी है दो है, तो दो को बेचा उसने बीस रुपये की दर से। और इस प्रकार जो टोटल पेंसिल है तो यहाँ पर देखिए उसको जो प्रॉफिट होगा या लॉस होगा वो यहाँ से हम निकालेंगे तो यहाँ जाएगा ये अठारह या चौवन प्लस का यहाँ जाएगा ये बीस दूना में चालीस।
तो देखिए यहाँ पर जो उसने बेचा है उनको कितने में बेचा है, यहाँ पर देखिए पचास और यहाँ जाएगा नब्बे और चार चौरानवे, चौरानवे रुपये में उसने उनको सेल कर दिया। तो ख़रीदा कितने में उसने, तो देखिए पंद्रह रुपये प्रति की दर से उसने ख़रीदा था और ख़रीदी कितनी है, पाँच है। तो देखिए कंफ्यूज नहीं होना है इस क्वेश्चन में, आपको आसानी क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं हम। देखिए आसानी से पंद्रह रुपये प्रति की दर से उसने पंद्रह पाँच खरीदे थे, तो खरीदे कितने में उसने, पिछहत्तर रुपये में। अब देखिए पिछहत्तर में उसने खरीदे, ये तो है उसका सीपी, और सेल कितने में करे उसने, चौरानवे में, ये है उसका एसपी। अब देखिए सीपी पिछहत्तर है और एसपी उसका कितना है, चौरानवे है। तो लाभ देखिए कितने का हुआ यहाँ पर, तो प्रॉफिट हम यहाँ से निकाल लेंगे। तो प्रॉफिट देखिए उसको कितने का हो रहा है यहाँ पर, ये हो जाएगा उन्नीस का। तो उन्नीस का उसको यहाँ पर लाभ हुआ। तो उन्नीस का जब उसको यहाँ पर देखिए लाभ हुआ किसके ऊपर, पचहत्तर के ऊपर उसको उन्नीस का प्रॉफिट है। परसेंट में कितना होगा उसके लिए लगा देंगे गुणा में सौ, पच्चीस से इसको काटेंगे, पच्चीस दिया पिछहत्तर, पच्चीस चौका सौ, उन्नीस चौक होते देखिए छिहत्तर और बट्टे में यहाँ जा गए तीन, तीन से इसको काटेंगे हम, तीन दूना में छः, तीन पंजे यहाँ जा गए पंद्रह और एक बचेगा यहाँ तीन एकम तीन, तीन एकम तीन, तो पच्चीस पॉइंट तीन तीन परसेंट का क्या होगा उसको लाभ होगा, यानी कि ऑप्शन बी होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। तो देखिए यहाँ पर हमने क्या किया था, टोटल जो रियल वैल्यू हमें दी गई थी तीन सौ साठ, उसको हमने छोड़ दिया था। यहाँ पर हमने यहाँ पर अपने हिसाब से मान लिया कि उसने क्या किया, टोटल पाँच पेंसिल के पैकेट खरीदे और एक पैकेट का जो कीमत है वो पंद्रह है। तो देखिए एक की कीमत पंद्रह और ख़रीदे है पाँच, तो टोटल कितना आ गया उसका प्राइस निकल के पिछहत्तर रुपये। अब उसने क्या किया, इस पाँच में से तीन को तो बेच दिया अठारह रुपये में, अठारह रुपये एक के भाव से, तो टोटल चौवन रुपये में बेच दिया उसने तीन को। अब जो बचे हुए दो है उसने क्या किया, उसको एक को बीस में बेचा, तो दो को यहाँ पर बेच दिया उसने चालीस रुपये में। इस प्रकार उसने पाँचों को बेच दिया यहाँ पर चौरानवे रुपये में। अब देखिए खरीदा था पिछहत्तर में और बेच दिया उसने चौरानवे में, तो इस प्रकार उसको उन्नीस का प्रॉफिट हुआ। परसेंट में कितना हुआ यही हमने यहाँ से निकाला है। लास्ट क्वेश्चन है देखिए इस वीडियो का, ये क्वेश्चन नंबर यहाँ पर देखिए साठ है। ये एक वस्तु को दो सौ चौवन रुपये अड़तीस पैसे में बेचने पर ten percent ten point six percent का लाभ होता है। यदि देखिए इसे दो सौ चौबीस रुपये पच्चीस पैसे में बेचा जाता तो हानि या लाभ प्रतिशत ज्ञात कीजिए। तो देखिए ये आसानी सवाल है, लेकिन कैलकुलेशन इसमें थोड़ी सी कठिन दे दी गई है, यानी कि हार्ड भी नहीं है। तो ये ऐसा ही क्वेश्चन है जिसको आपको पहले स्किप करना है और बाद में जब समय आपका बचेगा तब आपको इसको सॉल्व करना है, इसमें समय आपको अपना ख़राब नहीं करना है। उसने देखिए जब उस वस्तु को क्या किया, दो सौ चौवन रुपये अड़तीस पैसे में जब उसने उसको सेल किया तो उसको क्या हुआ, टेन परसेंट का लाभ हुआ। हानि देखिए, हानि हो या लाभ हो हमेशा सौ पर होता है, यानी कि कॉस्ट प्राइस पर होता है। तो देखिए जब उसने टेन परसेंट के लाभ पर, टेन पॉइंट सिक्स परसेंट के लाभ पर उसको बेचा, तो ये जो वैल्यू हमें दी है, ये दी है हमें एक सौ देखिए एक सौ दस पॉइंट सिक्स की वैल्यू यहाँ पर हमें ये दे दी। यहाँ पर देखिए एक सौ एक सौ दस दशमलव छः परसेंट का मान हमें दे दिया, तो सौ का मान कितना होगा हम यहाँ से निकालेंगे, यानी कि उसका जो सीपी है, सीपी हम यहाँ से निकालेंगे। अब देखिए यहाँ से ही क्या होगा, ये दो जीरो जब हम यहाँ से हटाएंगे तो एक जीरो यहाँ से कट के वापस से यहाँ एक जीरो यहाँ पर ये बच जाएगा। अब देखिए इसी तरीके का क्वेश्चन हमने अभी पिछला भी किया था, यानी कि आप ध्यान से देखें तो यहाँ ये इकाई अंक कितना है, आठ है, और यहाँ पर ये इकाई अंक छः है, यानी कि इस छः में हम किस नंबर से मल्टीप्लाई करें ताकि इकाई अंक हमें यहाँ पर आठ मिलेगा। तो देखिए इसमें अगर हम तीन से मल्टीप्लाई करें छः में तो कितना होता है, तीन छंग अट्ठारह होता है, तो यहाँ इकाई अंक हमें आठ मिलेगा। अगर इस छः में वापस से हम तेरह से मल्टीप्लाई करें तो, तो भी हमें इकाई अंक आठ ही मिलेगा, तेरह छंग अठहत्तर। अगर इस छः में हम देखें ट्वेंटी थ्री से मल्टीप्लाई करें तो भी इकाई अंक हमें आठ ही मिलेगा। अगर इस छः में हम तैंतीस से मल्टीप्लाई करें तो भी इकाई अंक हमें आठ ही मिलेगा। यानी कि ये जो देखिए यहाँ पर ग्यारह सौ छः ये लिखा हुआ है, अब इसको आप ग्यारह सौ छः समझिए, इस जीरो को आप भूल जाइए कुछ देर के लिए, ताकि देखिए इस तरीके से क्या होगा, किसी भी क्वेश्चन को काटना आसान हो जाता है। ये ऑब्जर्वेशन की बात है, जब आप इस, इस, इस तरीके से क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे तो आपको दो चार बार जब आप करेंगे तो आपको ये तरीका समझ में आ जाएगा। तो देखिए या तो ये जो लिखा हुआ है ये ग्यारह सौ छः, ये इसका तीन गुना है, तेरह गुना है, या तेईस गुना है, या फिर तैंतीस गुना है। तो तीन गुना तो नहीं होगा क्योंकि तो बहुत ही छोटा नंबर हो गया। और अगर हम तेरह गुने की बात करें तो मान लीजिए ये ग्यारह सौ ही है, तो ग्यारह की और तेरह की जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो भी ये चौबीस पंद्रह सौ के आसपास ही निकल के आए, यानी कि पंद्रह हज़ार के, तो ये भी आंसर नहीं होगा। तेईस की अगर हम बात करें तो ये देखिए इसके नज़दीक है, यानी कि ये जो ग्यारह सौ छः लिखा हुआ है, ये ग्यारह सौ छः में अगर हम तेईस से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें यही नंबर प्राप्त होगा, क्योंकि देखिए यहाँ पर ये तीन छंग अट्ठारह, अठारह का आठ कैरी बचा एक, तो मैं पूरा आपको करके दिखा देता हूँ ये। और यहाँ जीरो में मल्टीप्लाई करेंगे हम तीन की तो तीन जीरो ही आएगा, यहाँ दो छंग बारह और यहाँ आ जाएगा एक तेरह, तो देखिए अड़तीस, तो देखिए अड़तीस यहाँ पर हमें मिल गया, यहाँ पर भी अड़तीस ही दिया हुआ है। तो इसको सीधा सीधा हम कैंसिल कर देंगे, यहाँ से ये जाएगा इससे कितनी बार, तेईस बार, और बटे में यहाँ पर ये दस है तो एक जीरो से हम एक जीरो को कैंसिल कर देंगे, तो उसका जो सीपी निकल के आया वो कितना आया, दो सौ तीस रुपये का उसको उसने उसको ख़रीदा है। अब जो बेचा है देखिए उसने उसको बेचा है दो सौ चौबीस रुपये पच्चीस पैसे में। लाभ तो होने का नहीं उसको, क्योंकि उसने क्या किया उसको दो सौ तीस में ख़रीदा और दो सौ चौबीस में उसने उसको सेल किया है दो सौ चौबीस रुपये पच्चीस पैसे में, तो हानि ही होनी है। यानी कि ये तो देखिए उसका सीपी है, और यहाँ जो अभी उसका सेलिंग प्राइस है नया वो कितना है, दो सौ चौबीस रुपये पच्चीस पैसे। तो कितने का देखिए उसको यहाँ से लॉस हुआ, यहाँ पर दो सौ तीस के ऊपर, दो सौ तीस के ऊपर जो उसको हानि हुई है वो छः यानी कि पाँच रुपये पचहत्तर पैसे की उसको यहाँ पर हानि हो रही है, पाँच पॉइंट सात पाँच की। परसेंट के लिए लगा देंगे हम गुणा में सौ, प्रतिशत में निकाल लेंगे आंसर हम इसका। देखिए तो यहाँ से देखिए ये सौ से जब हम दो जीरो काटेंगे तो यहाँ से ये पॉइंट हटेगा। तेईस से हम इसको काट लेते हो तो देखिए तेईस दूना में होते हैं छियालीस, तेईस दूना में छियालीस, यहाँ कितना बचेगा अभी देखिए यहाँ पर ये चार और यहाँ जाके ग्यारह, तो एक सौ पंद्रह, और तेईस पंजे होते हैं एक सौ पंद्रह और बटे में यहाँ पर ये दस है, जीरो हटेगा तो यहाँ पॉइंट लग जाएगा, तो ढाई परसेंट का उसको लॉस हो रहा है। तो देखिए ऑप्शन सी होगा हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। तो देखिए अगर आप इस कैलकुलेशन में, ऐसी कैलकुलेशन में फंस रहे हैं तो आपको पहले राउंड में ऐसे क्वेश्चन को छोड़ देना है एग्जाम में। तो आपको दूसरा जब आपका समय बचेगा, तो समय जब आपका बचेगा तब ऐसे क्वेश्चन में आप अपना समय लगा सकते हैं, या फिर आप इस तरीके के अप्रोच इसमें लगा सकते हैं। यहाँ पर देखिए ये इस तरीके से क्वेश्चन को सॉल्व करना थोड़ा सा आसान हो जाता है। तो ये थे कुछ क्वेश्चन देखिए जिनको हमने सॉल्व किया जो कि प्रीवियस ईयर एग्जाम में आए हुए थे, और इसके अगले पार्ट में हम अगले क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो चलिए मिलते हैं हम अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद। और इसके पहले वाले वीडियो यदि आपने नहीं देखे तो आप उनको भी चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। परसेंटेज को भी हमने सात वीडियो में कवर कर लिया, यानी कि परसेंटेज के टोटल सौ क्वेश्चन को हमने कवर किया है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, जय हिंद।